हेलो एवरीबॉडी, मैं Dr. Vikram Mhaskar हूँ, एक घुटने और कंधे का विशेषज्ञ नई दिल्ली इंडिया से। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंधों के चोटों के बारे में, shoulder injuries. Now injury क्या होता है? एक चोट होती है। तो कंधा भी एक जोड़ है, इसके पुर्जे हैं, इसके हड्डियां हैं और इनमें चोट लग सकती है। चोट जो है ये हड्डियों पे लग सकती है, जिसको हम फ्रैक्चर बोलते हैं। हड्डी टूट सकती है या कोई भी टेंडन, मतलब जो मसल का एक्सटेंशन है, जो रस्सी है, वो हड्डी के टुकड़े के साथ उखड़ सकती है। वो भी एक तरीके का फ्रैक्चर होता है जिसको हम अवल्शन फ्रैक्चर्स बोलते हैं। और ये चोट कैसे लग सकती है? जब जरूरत से ज्यादा फोर्स जाए कंधे पे या आप गिर जाओ। दूसरी चीज है, कंधा जो है ये एक असंतुलित जॉइंट है, क्योंकि बॉल बड़ा है, सॉकेट छोटा है, तो बॉल जो है वो बड़ी आसानी से कभी-कभी सॉकेट के बाहर निकल सकता है, जिसको हम डिसलोकेशन बोलते हैं। डिसलोकेशन मतलब बॉल सॉकेट के बाहर निकल गया, ये पूरी तरीके से निकल सकता है या आधा निकल सकता है, जिसको हम सबलक्सेशन बोलते हैं। जब ये होता है, मतलब जो सॉकेट के चारों तरफ जो सॉकेट उठा हुआ है एक थाली की तरह, एक जगह से वो उठा हुआ पोर्शन फ्लैट हो जाता है, जो एक जरिया बनता है बॉल को बाहर जाने के लिए। इसको हम एक एंटीरियर या पोस्टीरियर इंस्टेबिलिटी बोलते हैं। अगर कंधा आगे की तरफ निकले, पीछे की तरफ निकले तो पोस्टीरियर इंस्टेबिलिटी। और ये लीजन को हम एक बैंकार्ट लीजन बोलते हैं, जब आगे की तरफ नीचे की तरफ ये उठा हुआ पोर्शन फ्लैट हो जाता है। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है? हम अगर पहले बार ही हुआ है तो कभी-कभी हम एक आर्म पाउच दे के उम्मीद करते हैं कि एक हील हो जाए। अगर एक से ज़्यादा बार हुआ है तो ऑपरेशन ही एक ज़रिया है इसको ठीक करने के लिए, जो दूरबीन के द्वारा होता है, जिसमें हम ये एलिवेशन को अपनी जगह पे बिठा के बांध देते हैं। इसके लिए मैं एंकर्स यूज़ करता हूँ जो रस्सियाँ या धागों से बना हुआ है, कोई भी मेटल प्लास्टिक कुछ नहीं लगता इसमें। इसके अलावा कंधे के रस्सियाँ टूट सकती हैं। रस्सियाँ जो है ये मांसपेशियों का एक एक्सटेंशन है जो कंधे को चलाती हैं। ये बॉल पे अटैच होते हैं, ये फट सकती हैं कोई भी कंधे रिलेटेड एक्टिविटी में, फेंकने के एक्टिविटीज़ में, हिट करने के एक्टिविटीज़ में, जहाँ पे कंधा इस्तेमाल हो। जब ये टूट जाए इसको अपने जगह पे रिपेयर करना अनिवार्य है, जो दूरबीन के द्वारा मैं करता हूं। इनमें धागे पास होते हैं और ये जो है ये बॉल के ऊपर वापस अटैच हो जाते हैं। इसको हम आर्थ्रोस्कोपिक rotator cuff रिपेयर बोलते हैं। इसके अलावा जैसे मैंने आपको पहले भी बोला है, कंधा एक कॉम्प्लेक्स है, इसका एक दोस्त जोड़ है एसी जॉइंट जो ऊपर है, ये एसी जॉइंट भी जो है ये डिसलोकेट हो सकता है। ये कॉलर बोन और ये पीछे वाले बोन के बीच में है। जब ये डिसलोकेट हो जाए, ये असंतुलित होता है, ज़्यादातर प्रॉब्लम यहाँ से ऊपर उठाने में होती है, आर्थराइटिस हो सकती है बाद में। तो इस जॉइंट को वापस स्टेबलाइज करना, अपने जगह पे बिठाना इंपॉर्टेंट है, जो मैं दूरबीन के द्वारा करता हूँ। इसमें बस धागे इस्तेमाल होते हैं और ये एसी जॉइंट स्टेबलाइज होती है। तो वार्निंग साइंस क्या है Shoulder injury में? तो वार्निंग साइंस एकदम से आते हैं या धीरे-धीरे से आते हैं? एकदम से आने वाले वार्निंग साइंस क्या है? दर्द, कंधा असंतुलित, मतलब बॉल सॉकेट के बाहर निकला है, आपको दिख रहा है वो चीज, आप कंधे को हिला ही नहीं पा रहे, लॉस ऑफ फंक्शन, ये एकदम से आने वाले चीजें हैं। धीरे धीरे से मीठा मीठा दर्द, धीरे से आपको लग रहा है ये कंधा दूसरे कंधे से थोड़ा वीक है। धीरे धीरे से जो आने वाले हैं वो ओवर यूज के वजह से होता है या डीजेनरेटिव होता है, मतलब जो बुजुर्ग लोग हैं उनके जो पुर्जे हैं वो थोड़े वीक होते हैं, ज़्यादा प्रेशर आने के वजह से वो धीरे धीरे से टूटते हैं। तो इनको रिकग्नाइज करो। आई होप आपको इस वीडियो से कंधे के इंजुरीज के बारे में जानकारी मिली है। If you like my videos, please like and subscribe to my channel and don't forget to follow me on Instagram. Thank you.